Hey guys, welcome to my new magic channel Hindi magic tricks 2.0। तो गाइस आज के इस Magic Video में मैं आपको घर के सामान से होने वाला एक काफी कमाल का Magic सिखाने वाला हूं और ये Magic होगा कॉफी कप से। तो गाइस इस कॉफी कप से Magic होने वाला है। अगर आपके घर में कॉफी cups नहीं है तो आप कटोरी या ग्लास से भी ये Magic कर पाएंगे। तो पहले इस Magic को मैं आपको करके दिखा देता हूं, बाद में आपको सिखा भी दूंगा, इसलिए वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो चलिए गाइस Magic स्टार्ट करते हैं। तो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो कि मेरे पास यहाँ पे तीन coffee cups हैं और इन coffee cups के अलावा मेरे पास है मेरी एक फटी पुरानी पॉकेट डायरी, ठीक है। तो गाइज इन दोनों की मदद से आज मैं आपको काफी कमाल का Magic करके दिखाने वाला हूं, इसलिए वीडियो में एंड तक बने रहिए। और हाँ गाइज, पहले इस Magic को मैं आपको करके दिखाऊंगा, बाद में आपको Magic सिखा भी दूंगा, जिससे आप भी अपने दोस्तों को इस Magic को दिखा के हैरान परेशान और इंप्रेस कर पाएं। तो चलिए गाइज सबसे पहले इस Magic को मैं आपको करके दिखा देता हूं। तो गाइज मैं क्या करता हूं कि सबसे पहले एक एक करके ये तीनों cups उल्टे रखता हूं अपने इस टेबल के ऊपर, ठीक है, कुछ इस तरीके से। और आप इसमें एक चीज देख लीजिए, कहीं इनके तीनों cups में चेक कर लीजिए, कहीं तीनों cups में कोई होल वगैरह तो नहीं है बॉटम में, ठीक है, बिल्कुल नॉर्मल से cups हैं। तो अब मैं क्या करता हूं गाइज, यहां पे अपनी पॉकेट डायरी से एक ब्लैंक पेज फाड़ लेता हूं। तो मैंने अपनी पॉकेट डायरी से एक ब्लैंक पेज फाड़ लिया है, ठीक है। अब इसके एक मैं छोटी सी बॉल बना लेता हूं। तो गाइज इसकी मैंने एक छोटी सी बॉल बना ली है, ठीक है। इसे रखता हूं मैं बीच वाले कप के ऊपर कुछ इस तरीके से, ठीक है। अभी आपको दिखाई दे रहा होगा, और इनके बॉटम में कोई होल वगैरह नहीं है, देख सकते हो cups में, ठीक है। तो अभी मैं क्या करता हूं, दोनों कप लेता हूं कुछ इस तरीके से रख देता हूं पहले वाले कप पे। तो यहां पे होगा गाइस अब थोड़ा सा Magic, ठीक है, वन टू थ्री। तो गाइस अब आप देखोगे जो बॉल थी वो कप के बॉटम को चीरते हुए नीचे टेबल पे आ गई है, ठीक है, पहले वाले कप के नीचे। तो अब मैं क्या करता हूं, इन तीनों cups को फिर से रखता हूं, एक कप को यहां, दूसरे कप को इस बॉल के ऊपर, तीसरे कप को यहां। अब इन दोनों cups में कुछ भी नहीं है, अब इस कप में एक बॉल है। तो फिर से मैं क्या करता हूं, एक पेपर फिर से ब्लैंक फाड़ता हूं अपनी पॉकेट डायरी से, ठीक है, और इसकी अब एक छोटी सी बॉल मैं बना लेता हूं। तो इसकी मैंने एक छोटी सी बॉल बना ली, इसे रखता हूं फिर से इसी कप के ऊपर, और ये वाला कप इसके ऊपर और ये वाला कप इसके ऊपर। फिर यहां पे मैं गाइस थोड़ा सा Magic करता हूं, वन टू थ्री। तो गाइस अब देखोगे आप फिर से कप का बॉटम चीरते हुए ये जो बॉल है इस पहले वाले कप के नीचे टेबल पे आ चुकी है, ठीक है। यहां पे अब दो बॉल हो गई है, पहले एक बॉल थी, अब ये दो बॉल हो चुकी हैं। तो गाइस फिर से मैं क्या करता हूं, एक कप को रखता हूं यहां, दूसरे कप को रखता हूं इन दोनों बॉल्स के ऊपर, तीसरे कप को यहां पे। अब इन दोनों cups के अंदर कुछ भी नहीं है और इस कप के नीचे दो बॉल है, ठीक है। तो अभी मैं फिर से क्या करता हूं, अपनी पॉकेट डायरी खोलता हूं और इसके अंदर से एक पेज फिर से फाड़ लेता हूं, ठीक है। इसकी भी मैं एक छोटी सी बॉल बनाता हूं और इस बॉल को रखता हूं, अभी इस कप के ऊपर नहीं रखेंगे, अभी हम इस कप को यहां पे रखते हैं। आपको डाउट हो रहा होगा कि इस कप में होल है, तो अभी इस कप को यूज करते हैं। देख सकते हो कोई होल नहीं है। और इस बॉल को मैं इस कप के ऊपर रखता हूं इस बार, ठीक है। और यहां पे इस कप को मैं ऑफ कर देता हूं, ठीक है। तो अभी गाइस यहां पे होगा फिर से एक Magic, वन टू थ्री आवरा का डावरा। तो गाइस देखिए अभी यहां पे तीनों बॉल इसके नीचे आ चुकी हैं और इस बार मैंने दूसरे कप के ऊपर इस बॉल को रखा था, यानी दोनों कप के बॉटम्स को चीरते हुए तीसरी बॉल आ चुकी है अपनी दोनों बॉल्स के पास में, पहले वाले कप के नीचे। तो गाइज ये जो magic trick है आपको कैसी लगी नीचे कमेंट्स में लिख के हमें जरूर बताएं। और हाँ गाइज, वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक कर दीजिए। तो गाइज इस Magic को सीखने से पहले आपको करना एक छोटा सा काम मुझे सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को लाइक करके अपने फेसबुक और व्हाट्सएप पे शेयर जरूर करें। और हाँ गाइज, अगर आपने अभी तक हमारे इस नए Magic के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आपको ये चैनल सब्सक्राइब कर लेना चाहिए, क्योंकि मैं यहाँ पे एक Magic की वीडियोस डेली अपलोड करके आपको Magic सिखाते रहता हूं। तो जल्दी से देख लेते हैं आज के इस Magic के पीछे का सीक्रेट, जिससे आप भी आसानी से इस Magic को कर पाएंगे। तो गाइस इस Magic के पीछे के जो सीक्रेट है काफी सिंपल है, लेकिन गाइस फिर भी आपको इस Magic को परफेक्टली करना चाहते हैं तो आपको ये वीडियो कम से कम दो से तीन बार देखनी पड़ेगी, तभी आप इस Magic को अच्छी तरह से सीख पाएंगे। तो चलिए गाइस सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि किस किस सामान की जरूरत पड़ने वाली है इस Magic को करने के लिए। तो गाइस इस Magic को करने के लिए बेसिकली तीन Coffee Cups या फिर स्टील के कप्स या फिर आप कटोरी से भी आप इस Magic को कर सकते हैं। हाँ, लेकिन आप इसमें ट्रांसपेरेंट वाले ग्लास यूज नहीं कर सकते क्योंकि उसमें यह ट्रिक नहीं हो सकती है। तो गाइज इसके अलावा आपको चाहिए पेपर्स, ठीक है, चाहे आप पॉकेट डायरी से फाड़िए, लेकिन छोटे पेपर्स होने चाहिए, छोटी बॉल्स बननी चाहिए, ज्यादा बड़ी बॉल्स इसमें यूज नहीं कर सकते, ठीक है। और गाइज वैसे इस Magic को किया जाता है स्पंज बॉल्स के साथ में, जो कि रेड कलर की होती है, आपने मैजिशियंस के पास में देखा होगा, ठीक है। मेरे पास वो नहीं थी और मैं चाहता भी नहीं था कि मैं उन्हें मंगा के खरीद के फिर इसको Magic को दिखाऊं, क्योंकि घर के सामान से Magic जो होता है उसमें गाइज आपको काफी मजा आता है, आपको अच्छा लगता है, तो इसीलिए मैं घर के सामान से कोशिश करता हूं Magic दिखाने के लिए। तो चलिए गाइज अभी आपको बताता हूं कि कैसे इस Magic को किया जाता है। तो गाइज होता क्या है, इस Magic को करने से पहले मैं पहले से एक बॉल बना के रखता हूं, ठीक है, और इसे डालता हूं मैं बीच वाले कप के अंदर, ठीक है, और ये आपको शो नहीं करता हूं बिल्कुल भी। और कुछ इस तरीके से एक कप में बीच वाला कप में डाल देता हूं और इसके ऊपर से ये वाला कप, ठीक है, और इन्हें पहले से उल्टा के कुछ इस तरीके से मैं रखता हूं तो आप क्या, ताकि आपको बिल्कुल भी डाउट ना हो कि कप्स के अंदर कुछ है, ठीक है। और ये पॉकेट डायरी में रखता हूं, आप चाहो तो तीन पेपर ले सकते हो पहले से ही, अगर पॉकेट डायरी नहीं है तो छोटे छोटे पेपर यूज करना लेकिन, ठीक है। तो चलिए फिर होता क्या है इसके बाद, तो मैं बोलता हूं आपको कि सबसे पहले मैं कप्स यहां पे रख देता हूं, ठीक है। तो मैं कुछ इस तरीके से कप्स उठाता हूं और ऐसे रख देता हूं, और ये दूसरा कप या तीसरा कप, ठीक है। फिर आपको बोलता हूं कि देख लीजिए इनके अंदर कोई होल वगैरह नहीं है, लेकिन गाइस जो बीच वाला कप था उसके अंदर बॉल थी और यहां पे कुछ मूव ऐसा करना है ऐसे, ठीक है, जिससे पता ही ना चले कि इसके अंदर कुछ था, कुछ इस तरीके से देख सकते हो बॉल इसके नीचे है। फिर से एक बार देख लीजिए, इसके अंदर बॉल है और इसका जो मूव है रखने का वो कुछ इस तरीके से जल्दी से आपको रखना है, जिससे कि जो बॉल है वो गिरे नहीं और जल्दी से किसी को दिखाई ना दे, ठीक है। तो इसके अंदर पहले से एक ऑलरेडी बॉल थी। फिर मैं क्या करता हूं, एक पेपर फाड़ता हूं और उस पेपर की बॉल बना के मैं रख देता हूं इसको बीच वाले कप के ऊपर, जहां पे ऑलरेडी नीचे एक बॉल थी जो आपको पता नहीं था, ठीक है। फिर मैं क्या करता हूं, कुछ इस तरीके से दोनों कप यहां पे रखता हूं और ऐसे Magic करने का नाटक करता हूं, वन टू थ्री आवरा का डावरा, और कुछ इस तरीके से वो नीचे वाले बॉल आपको दिखा देता हूं, जबकि जो बॉल मैंने रखी थी वो यहीं पे है, ठीक है, दूसरे कप के नीचे यहां पे है, ठीक है। तो आपको ऐसा लगता है कि जो बॉल थी वो बॉटम से पता नहीं कैसे निकल गई और उसके अंदर होल भी नहीं था, आपने देखा ही नहीं तो होल था ही नहीं उसमें, ठीक है। फिर मैं क्या करता हूं, ये कप हटाता हूं, ठीक है, कुछ इस तरीके से नहीं हटाता, ऐसे हटाता हूं, आपको दिखा देता हूं, और एक एक करके फिर से कप मैं यहां पे रखता हूं, ठीक है। तो इसके अंदर ऑलरेडी एक बॉल आ चुकी है और ऐसे मैं कुछ रख देता हूं, ठीक है। फिर आपको ऐसा लगता है कि यहां पे तो एक ही बॉल है, लेकिन गाइज यहां पे दो बॉल होती हैं। मैं आपको हटा के दिखाता हूं, इसमें बॉल नहीं है और इसको नहीं हटाता, ठीक है, क्योंकि मुझे पता है अगर इसे हटाता तो दो बॉल आपको दिख जाती और मैं बोलता हूं यहां पे सिर्फ एक बॉल है और यहां पे कुछ भी नहीं है। फिर मैं यहां से एक पेपर फाड़ता हूं और फिर से गाइज इसकी एक छोटी सी बॉल बना के इस बार फिर से मैं यहीं पे रख देता हूं, ठीक है। और फिर से ऐसे रखता हूं कप्स को, Magic करता हूं वन टू थ्री, तो यहां पे दो बॉल आ चुकी हैं। तो गाइस तीसरी बॉल भी मैं कुछ इस तरीके से रख के तीसरी बॉल भी ऐसे ही यहाँ पे आ जाती है। और Magic काफी सिंपल है। अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम आ रही है तो नीचे कमेंट्स करके मुझे आप जरूर बताएं। और I hope guys कि ये Magic आपको अच्छा लगा होगा, आपने लाइक कर दिया होगा और इस वीडियो को फेसबुक और व्हाट्सएप पे शेयर कर दिया होगा।